सख्त रोज़े की हालत में मैं उठा तो ख्याल आया क्यों ना कुछ बड़ा ट्राई किया जाए। आज घर में इफ्तारी खोलकर मैं निकल गया सस्ते में कुछ अच्छा खाने। तो मेरी नज़र यहाँ पड़ी जहाँ कुछ इस तरीके से bunkabab बन रहे थे। देखकर तो मुंह पानी से भर ही गया था। पहले अच्छी तरीके से अंडे को फेंटा जाता है और हल्का सा गिराया जाता है तवे पर कबाब के लिए। फिर हल्के तेल में इन बंस को फ्राई किया जाता है। फिर बन पर एक लेयर बिछाई जाती है रायते की और फिर प्याज एंट्री मारता है। फिर ये कबाब रखे जाते हैं इन बंस पे। फिर एक कोल्सलो और केचप की लेयर आती है। फिर दोबारा रखा जाता है कबाब जो अंडे में फ्राई हुआ होता है। फिर एक दफ़ा और कोल्सलो और केचप की लेयर आती है और दूसरी तरफ ये अंडा रेडी हो जाता है मेरे बर्गर में गिरने के लिए। एंड में ये बंस आ जाते हैं अंडे में फ्राई होने। और ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था क्योंकि इतना लोडेड अंडे वाला बर्गर मैंने आज तक नहीं खाया। फिर ये बर्गर बीच से कट होते हैं प्लेट में आने के लिए। और मैं तुमसे झूठ नहीं बोल रहा, इसका फर्स्ट बाइट लेने के बाद तुम्हारे मुंह का पानी और ये बर्गर एकदम घुल सा जाएगा।